देखिए एक पजल पे बेस्ड क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? सबसे पहले तो रूल ये होता है कि पहले ध्यान से पढ़िए और इसके साथ लिंक थ्री क्वेश्चन हैं, कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। दिया हुआ in a class there are seven student including boys and girls. एक क्लास है जिसमें कि सेवन स्टूडेंट हैं, जिसमें कि बॉयज भी हैं और गर्ल्स भी हैं। और क्या बोला जा रहा है वो पढ़ते चले हम। फिर बोला जा रहा है A B C D E F G, they sit on three benches, first second and third, such that at least two student on each benches. हर इस बेंच पे टू बैठेंगे, मतलब एक कोई बेंच ऐसी होगी जिसमें थ्री बैठेंगे। At least one girl on each bench, हर बेंच पे एक गर्ल जरूर बैठेगी, ये बोला at least one girls on each benches, ठीक है, at least one girls on each benches. कहीं बॉयज की बात नहीं कर रहे तो बॉयज कम ज्यादा कैसे भी हो सकते हैं। सी हु इज अ गर्ल। अब आपको तीन बेंचेस के बारे में बात की जा रही है। आप तीन बेंचेस ऐसे मान लीजिए, first bench, second bench and third bench, ठीक है। अब बोला है कि C who is a girl, C जो है वो गर्ल है, ठीक है। डज नॉट सिट, सी जो है वो किन किन के साथ नहीं बैठ रही। देखिए सी पहले तो गर्ल्स है और वो नहीं बैठ रही। C who is a girl student does not sit with A, E and D. F the boy student sit only B. F जो है वो बॉय स्टूडेंट है नंबर वन, और वो बी के साथ बैठ रहा है। बोला लिखा ना, F is the boy student sit with only B, यानी एफ केवल बी के साथ बैठ रहा है, इसका मतलब बी गर्ल रही होगी। A sit on the bench first with his best friend. A लिखा है देखिए, A sit on the bench with his मतलब लड़के के बाद बेस्ट फ्रेंड, ठीक है, और फर्स्ट भी बोल दिया। G sit on the bench third, तो जी यहां बैठ रही है, तो इसका मतलब एफ और बी सेकंड बेंच पे बैठेंगे ओनली। इसमें ये बॉय है, ये गर्ल है, ठीक है। ए के साथ दे दिया A sit on the bench first with the best friend, इसका मतलब ये भी बॉय होगा और ये अपनी एक बेस्ट फ्रेंड के साथ बैठा हुआ है। अच्छा, ए के साथ सी नहीं बैठेगी तो सी यहां होगी, ये गर्ल हो गई, राइट, ये गर्ल हो गई। जी हमें अभी नहीं पता, पर ये पक्का है कि सी गर्ल हो गई। अब बचे कौन कौन, ई और डी यहां आ सकते हैं, ई और यहां आ सकता है डी, राइट। अब लिखा भी है, देखिए क्या लिखा, A sit on the bench first in the best friend, G sit on the bench third, E is the brother of C. E जो है वो सी का ब्रदर है, इसका मतलब ये जो है E, E is the brother of C, तो ई ब्रदर है तो ई, ई पॉजिटिव हो गया। अब हमें पता है कि ये दो मेल हैं तो एक फीमेल होना जरूरी है, तो ये फीमेल हो गई। तो हमें ये कंफर्म हो गया कि बी, सी और डी तो फीमेल है ही, जी हो भी सकती नहीं भी, जी का ही जेंडर नहीं पता, बाकी के तो हमें जेंडर भी पता चल गया। तो इस तरह से आपने देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन पहले प्रॉपर डायग्राम बनाया। अब हम क्वेश्चन को देखते हैं क्या बोला है। How many girls are there out of seven student. Three तो श्योर है।
है ना, पर फोर भी हो सकती है क्योंकि जी के बारे में नहीं पता। और याद रखिएगा इसमें एक मिस्टेक बच्चे करते हैं कि ईच बेंच पे बोला एटलीस्ट वन गर्ल, बॉय की बात नहीं की गई है, पर बच्चे सोचते हैं कि बॉय भी हो सकता, हो भी सकता, नहीं भी। तो इसमें थ्री या फोर दोनों ही पॉसिबिलिटी बनती है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी, इधर थ्री और फोर। अब बोला है which of the following is the group of girl, कौन सा ग्रुप है श्योर, तो BCD हमने बोला था और BCD एक ऑप्शन में भी ये श्योर वाला ग्रुप है, तो ये हो गया। वैसे भी जो ए है और जो ई है वो हमें पता है कि बॉय है, ठीक है। Who sit with C, C के साथ हमारे पास एक ही संभावना थी, वो थी जी की। वन टू थ्री फोर क्वेश्चन है इनफैक्ट। फिर बोला है on which bench there are three student, तो फर्स्ट बेंच पे थ्री स्टूडेंट हो सकते हैं क्योंकि सेकंड और थर्ड पर नहीं हो सकते, तो ये इसके करेक्ट आंसर हुए। तो आपने एक राइट डायग्राम से पूरे क्वेश्चन को करेक्ट कर लिया। Is that clear? नोट कर लीजिए।